रिवा पुलिस कंट्रोल रूम के बाहर सिविर लगाकर सडक सुरच्छा के प्रत्री स्कूली छात्र छात्राओं को किया गया जागरुक। रिवा लगातार हो रहे एक्सिडेंटों में मौतों की बढ़ोत्री को देखते हुए। उपुलिस महानिरिक्चक नवनीत भसीन ने नैवर्स के प्रथम से यातायात जन जागरुकता अभियान को और भी तेज कर दिया है और साथ ही कंट्रोल रूम के बाहर सिविर लगाकर सडक सुरच्छा के प्रती स्कूल छात्र छात्राओं को जागरुक भी किया गया है। उपुलिस महानिरिक्चक नवनीत भसीन ने स्कूल छात्र छात्राओं से समबात करते हुए यह भी अपिल की है कि जैसे आपको आपके घर में परिजनों द्वारा जागरुक किया जाता है वैसे ही आप भी अपने परिजनों को यातायात के नेमों से जागरुक करें और पाथी समवाद के बाद पाँच ट्रैफिक रथ यातायात जन जागरोकता के लिए हरी जंडी दिखा के रवाना किये गए। जितना भी फोकस है जो भी उद्देश है केवल एक मात्र उद्देश है कि किसी तरीके से रोड एक्सिडेंट को कम किया जाए और जो लोगों की मृत्ती हो रही है उसको कम किया जाए केवल मात्र एक उद्देश है चाहे रोड पर दो पईया वहाँ चला जो बिना हेलमेट के चलते हैं वो ऐसा ना करें हेलमेट हमेशा लगा के रखें फोर विलर चलाते समय में सा सीट बैल का उपयोग करें ड्रिंग करके गाड़ी ड्राइब ना करें यह सब उद्देश हमारा है इसी के तहट आज हमने लगवग डेर सो से दो सो इस्टुडेंट के साथ में यह प्रो करेंगे और यह गाड़ियां आज रवाना की गई यह गाड़ियां प्रथम तोर पर जो है यह शहर में विभिन चोराओं ते रहों पर व्यापक प्रिचार पतार करेंगी उसके बाद जो हमारे मेन ब्लैक स्पॉट हैं जो एक्सिडेंट वाले शेत्र हैं जैसे सुहागी हन मना हाइवे के जो भी थाने हैं जैसे रायपूर करचलियान मनगुवा और चाकगाट बगएरा सग्रा बैकुन पूर शिर्मा और यह थाने जहां पर रोड एक्सिडेंट बहुत मात्रा में होते हैं इस रूट पे गाड़ियां जाएंगी और वहां व्यापक मात्रा में लो को हाइवे के लिए होना चाहिए इसलिए यह अभी तो कंटीनियू हम लोग करेंगे लगबागा पांच्छे दन कंटीनियू इसको अभियान को करेंगे करीवा में अभियान यह किया जा रहा